Before seven years the ratio of the age of A and B was three to four. After nine years the ratio of their age will be seven is to eight. The present age of B will be, okay, A का कितना है और B का कितना है, ओके। तो before seven years the age of A and B will be three is to four, यानी कि एक्स मान लेते हैं थ्री एक्स, ए और बी को मान लेते हैं फोर एक्स। कितना है बिफोर सेवन ईयर्स, यानी कि पहले का seven years plus seven years, okay. After nine years the ratio will be seven is to eight. After nine years यानी कि नाइन ईयर के बाद, नाइन ईयर के बाद वो लोग का रेशियो क्या हो जाएगा, कितना हो जाएगा, सेवन इज टू एट हो जाएगा, सेवन इज टू एट हो जाएगा, okay. The present age of B will be, तो बी का जो है प्रेजेंट एज बताना है, तो पहले इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, कितना हो जाएगा। सबसे पहले इसको देखिए four three x plus seven plus nine, ये इसको प्लस इंटू प्लस प्लस कितना हो जाएगा सिक्सटीन, और इसको भी four x plus sixteen, okay, equal to seven is to eight. अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, कितना हो जाएगा मेरा ट्वेंटी फोर, थ्री एट जो twenty four x plus sixteen into eight one twenty eight equal to seven four जो twenty eight x plus sixteen into seven हो जाए एक सौ बारह, अट्ठाईस है, अट्ठाईस में देखिए चौबीस गए जाएगा, कितना बचेगा चार एक्स इक्वल टू एक सौ अट्ठाईस में एक सौ बारह गया, कितना बचेगा सिक्सटीन, यानी कि फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, यानी कि एक्स इक्वल्स टू फोर आ गया। अब एक्स इक्वल्स टू फोर है, यानी कि मुझे किसका बोला है, बी का निकालने के लिए बोला, बी का, बी का कितना है फोर एक्स, तो फोर एक्स, एक्स मतलब क्या है, एक्स मतलब फोर है, फोर फोर जो सिक्सटीन, यानी कि सिक्सटीन तो आ गया। बोला है will be the present age of, present age क्या होगा प्लस सेवन, जो कि जो बिफोर जो था सेवन बिफोर था, तो बिफोर को भी ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा प्रेजेंट एज आ जाएगा। तो कितना होगा सोलह प्लस सत्रह, सॉरी सोलह प्लस सात मेरा हो जाएगा कितना तेईस, तेईस कौन सा ऑप्शन में है, तेईस ऑप्शन डी। Thank you.